गुड मॉनिक फ्रेंड्स वेलकम टू ओनलाइन इस्टी पॉइंट दोस्तो आज है साथ मार्च और स्टार्ट करते हैं आज करण फ्यस पहला कोश्चन है भारत किस देश के साथ सयुक्त अभ्यास अल लगा 2019 का तीसरा संस्क्रणा युजित करेगा दोस्तो भारत ओमान के तीसरा संस्क्रणा है अल्लागा 2019 यह 12 मार्च से उमान की जवल अखदर पहाड़ियों पर शुरू होगा ठीक है और यह 25 मार्च तक जारी रहेगा और दोनों सिनाय युद्ध कोशलों हथियारों के संचालन और गोला बारी में विश्य सक्जिता और अन्भावों का आदान प्रदान करेंगी और इस अभ्यास का उद्धेश क्या है दोस्तों तो इसका उद्धेश से आतंगवाद रोधी अभियानों में अंतर से क्रीता को बढ़ावना है ठीक है तो यह आप ठ्याद रखेंगी इसके लावा दोस्तों मैं आपको कुछ बता देता हूं कि जो सेन अ युद्ध में जाने से पहले अपनी सेनाओं की ताकत और कमजोरियों पर काम करते उन्हें प्रिस्रिक्षण और चुनोतियों के लिए त्यार करना ठीक है इसके लाव दोस्तों मैं आपको कुछ प्रमुख भारत के सेयुक्त भ्यासों की जानकारी कुछ एक्ट बता देता ह इसलिए आप ध्यान दे सुनिएगा नोट डाउन कर लीजिएगा जीमेक्स जो दोस्तों भारत और जापान की बीच होता है और ठीक है और काजिंद काजिंद होता है भारत और कजाकिस्तान की बीच ठीक है काजिंद सागरमाथा होता है सागरमाथा होता है दोस्तों चीन न नेपाल के बीच यह ओता है चीन नेपाल और भारत के साथ खी होता है में और भारत और फ्रांस्य नोसे नौगे मद्ध होता है ठीक है उसली नेक्स की बात करें तो भारत और शिलंका के मद्ध होता है और बात करें अगर अभ्यास मैत्री की तो भारती सेना और रोयल थाई सेना के विच्छ थाइलेंड ठीक है तो यह आप याद रखेंगे शूरी किरण भारत और नेपाल के मद्ध होता है सेंग। सेनब 78 एक बज्जर परहार होता है भारत और सेंग। राज अमेरिका का मत ठीक है इतने आपको याद रखना है और संप्रृति यह होता है भारत और बंगलादेश के संङरॉअ के संतुप्रिती ठीक है चलिए अगर्वोजन देखे लेते हैं कि 1997 में साहित के कि प्रुषकार के जाएंगे और इसका रूषन क्या है यह तो क्यूंप कैसीं को नहीं दिया गया ते रिख Into खूप्रियूंश्य फुरिद देगा तो क्यों कि दोस्तों कुझ जो मिटू काशन लगा या था इसलिए नहीं दिया गया था अब थोड़ा सा दोस्तों मैं आपको नोबल पुरुषकारों के बारे में बता देते हैं देखे दोस्तों स्वीडिस बैग्जानिक अलफेड नोबल ने साल अट हरुस पंचान में अपनी वर्षियत में पुरुषकारों को स्थापना की थी ठीक है और आपको सब्सक्राइब नोबल पुरुषकारों के बारे में बता देते हैं दोस्तों पहला जो पुरुषकार मिला था भारत की में नोबल पुरुषकार पाने वाले पहले भारती थे रविना टेगोरे साहित के चेत्र में इनको मिला था ठीक है साहित के चेत्र में मिला था या आप भारत के पहले नोबल पुरुषकारों बिजेता है रविना टेवोर गीता अंजली के लिए मिला था ठीक है तो यह आप जरूर फ्रेक्ट याद रखेंगे इतने यह काभी इंपोर्टेंट है 1901 से शुरुवात हुई 30 पुरुषकारों की और दोस्तों पहला नोबल सांती पुरुषकार 1901 में रेट क्रास के संस्थापक है हेंडरी दुरांत और फ्रेंच पी सोसाइटिक संस्थापक फ्रेडरिक पैसी को संगतुरूप से दिया गया था ठीक है तो यह आप फैक्ट जर और पोक कारण चलिए अगला कोशन देख लेते हैं फौप्स वर्ड अरब पती सूची दोहरुनीज में मुकेश हम्बानी का स्थान क्या है मुकेश हमबानी जिसमें इनका 13 नमबर ठीक है अरब पती वर्ड अरब पती सूची में 13 में अस्थान पर हैं सबसे अमीर भरती है सबसे रहीज सबसे अमीर भारती आप सक पोते मुगेश सम्भानी यह वर्ल्ड की अगर बात करें तो फोपस जो पत्रिका उसमें अरब पतियों को सुची में तेरे में स्थान पर है ठीक है 131 बिलियन डॉलर के साथ अमेजान के संस्थापक जेफ बेजोस दोस्तों दुनिया के सबसे अमीर वेक्ति हैं कौन है दुनिया के सबसे अमीर वेक्ति अमेजान के संस्थापक जो है 131 बिलियन डॉलर के साथ दुनिया के सबसे अमीर वेक्ति है जेफ बेजोस ठीक है उसके बाद बिल गेट्स और वारेन बफेट है ठीक है अगर बात करें बानी की दोस्तों संबानी ही 2018 में 40.1 billion dollar की संपत्य जीत की तब दुनिया के 19 में सबसे मीर वेकती थे और 2019 में 50 billion के साथ तेर में स्थान पर रहें ठीकिस चाह तो या प्याद रहें वो नीश में से 13 स्थान पर पहुंच गए 50 विलियन डॉलर के साथ और अगर बात कर दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति तो वह है जेफ बेजोस और रिलायंस इंडेस्टि इनिकेटीग रिलायंस कंपनी ठीक है इतने आपको फैक्ट याद रखने हैं ठीक है और यह दूसु मुंबई में हैं इनका जन्म कब हुआ था मुकेशंबानी का 19 अप्रेल निश्च तौवन में ठीक है तो यह आपको फैक्ट याद रखना है रिलाइंस इंडिस्टीज के चेर्मेन भी है चलिए अगला कुशन देख लेते हैं एच्पी इंडिया ने किस राज्य के साथ समझवता ग्यापन पर स्थाफर किये हैं तो यह कि यह आत्र प्रस के साथ एंडिया ने थिए अन्द्र प्रदेश में धुन के फिरिश्ट के अंदर के सताफना के लिए 5 मार्च को आइंड्र प्रदेश गबर्मेंट के साथ एक ऌरद्रद्र नवौन्वस समाज और आग्यों प्राइश hadits सा के विकास बोड़ के भीच हुआ है ठीक है है दोस्तों यहां फेड़ा सोथ आपको अंध्र प्रदेश के बारे मिता दे ते का प्रदेश हो रही तो आंद्रप्रदेश की कैप्टल अभी क्या है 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 धराबाद है भी सहगत रूप से आंद्रप्रदेश हो त्यलंगानक इसके बाद हमरावती होगी ठीक है और लाजेस सिटी है यहां की क्या है विशाका पट्टना में एक फैक्ट पूछा आता है भासायद है वर्नर कौनत विशल नर्शिम्मान है सीम की बात करें तो वह है एंचंदरबाभु नाइडू ठीक एंचंदरबाभु नाइडू यहां के चीफ मिनिस्टर है ठीक है और बात करेगा राजसभा की तो 11 सीटे है राजसभा की और लोग सब्सक्राइब कि यहां पर 25 सीटे है यहां की दोस्तों अगर यहां पर बात करें कि यहां की जो लैंग्वेज है ऑफिसियल हो तेलगू और डान्स क्या है अंदरब्रेश का कच्ची पूरी है कच्ची पूरी है और इस्टेट एनिमल है बलेक बग और वर्ड है रोज रिंग और फ्लावर है जास्मीन और ट्री अंदरब्रेश के साथ अगला दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आती हो आपके लिए अच्छी लगतित प्लीज वीडियो लाइक जरूर कर दिया करें इससे हमारा हुसला बढ़ता है वीडियो प्लीज शेयर जरूर करें ज्याद है गया को यह कोशन है हमारा फोप्स पत्रीकाद्वारवा के सिर्वकालिक सबसे यूवा सेल्फ इमेड एरफता माना गया है है तो यह हैं वह है काली जेंब फोप्स पत्रीकाद्वारव काली जेंब को अब होस्तकीा issप इप य's उस इनव प्रफि outlined ऐंप्धी वारफ्ति मुँआई 올adamente जोफ शोकि और फॉप ने कहा है कि वो दुनिया की सबसे कम उम्रों के अरब पती और अब तक की सबसे कम उन्म की सेलफमेड अरब पती है काईली जेनर कीश पर्शकी ठीक काईली जेनर चलिए अगला कोशन है मार्च 2019 में भारती राष्टी अभल्यकागार का महानिदेशक किसे नुख कि गया है most important question ने पूछा सकता है PV रमेश को किसको PV रमेश को सरकार ने PV रमेश को भारती राष्टी अल्वेक अगार का महानी देशक ने पीवी रमेश ठीक है दोस्तों चलिए अगला question देख लेते हैं हमारा पांच मार्च दोहरुनिश को प्रिताचकर आर्किटेक्चर पुरुषकार से किसे समानित किया गया है तो पुरुषकारों से भी एलेटेट कोईशन पूछ लेता है तो यह किया गया है अराता इजो जक्की को ठीक है यह आपको वता दें कि जापानी वास्तु का रही है इनक पृतरचकर आर्खिटेक्ट्ट्र पूस्कार शमान्ट किया गया जिससे अंतराष्टी स्तर पर यह अंतराष्टी स्तर के छेत्र में सर्वाज समान क्रों में मना जाता है ठीक है जो प्याद रखेंगे और यह पूरुसकार उनिश्व 1979 में स्थापित हुआ था प्रते एक वर्स जीवित वास्तुकार है आर्किटेक्ट को समानित करता है जिसका कार्य प्रति बहुत देश्टी को परसीद करता है ठीक है आपको बता दे दोस्तों कि जो अराता इजो जुकी है अपने अभिनों डिजाइनों में पूर लाँज किया है बढ़ो एप टीक है कि इसने गूगल ने बोलो एप ठीक है गूगल ने दोस्तों एक नया बोलो एप लाँज किया जिसका उद्देश से प्राथमी स्कूल बच्चों के हिंदु अंग्रेश चीखाना है ठीक है और इस फ्री एप को सबसे पहले भारत में ल तो ठीक है तो गूगल एक अमेरिकन मल्टी नेस्टल टेकनोलोजी कमपनी है वर्ल्ड की सबसे प्रसिद्ध कमपनी है गूगल दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई थी गूगल की स्थापना हुई थी 4 मार्च 1998 में 1998 में हुई थी इसके फाउंडर्स कौन है गूगल तो आप अब सभी उच करते गूगल करते होंगे तो आप जान लीजिए लेरी पेज लेरी पेज और सरगेई ब्रीन इसके फाउंडर है ठीक है और इसका है हेटक्वाटर कहां पर है कैलिफोनिया यूसे में है ठीक है इसका है हेटक्वाटर है CEO कौन है सबसे मातमूने CEO याणी अधर भागवान महावी रहिंसा पूरिशकार के प्रत्हां प्राप्त करता कौन होंगे तो इसका करेक्ट एंसर था अभिनंदन वर्तमान ठीक है विंग कमांडर अभिनंदन वर्तमान आप सब क्यों पता है अब देख लेते हैं आज के सवाल क्या है हमारे जिसका एंसर सबसे उपर कौन सा है फटा फटा इसका अंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे प्लीज वीडियो लाइक जरूर कर दें शेयर कर दें सभी दोस्तों को साथ और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले साथ अवे लागन प्रिस करते हैं अभी लेटेस्ट आप डेली जरूर देख लिया करें मौनिंग में सर्च करके पांच से दस मिनट कर समय निकाल कर हर एक्जाम पॉइंट के लिए बहुत इंबर्टन होता है दोस्तों ठीक है चलिए मिलते हैं शुब्यूक साथ आप अपना ध्यान रखें सोस तरहें बस तरहें प अहरत